Hello everyone, welcome back to the quick revision series of Himachal Pradesh GK. In this particular video, we are going to discuss some important facts related to the Sikh, Gurkhas, Britishers and 1857 Revolt. आइए देखते हैं क्या कुछ आपके एग्जाम के लिए यहाँ से इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो यहाँ पे देखेंगे अगर Sikh और हिमाचल प्रदेश की बात की जाए तो सबसे पहले आपको पहले गुरु गुरु नानक देव जी देखने को मिलते हैं। He was the founder of Sikhism और इन्होंने अपने शांति और ब्रदरहुड भाईचारे के मैसेज को स्प्रेड करने के लिए वेरियस वेरियस प्लेसेस को हिमाचल प्रदेश के वेरियस प्लेसेस को इन्होंने विजिट किया, जैसे कांगड़ा हो गया, कुल्लू, ज्वालाजी, मंडी, चंबा, इस तरह के वेरियस रीजन्स में ये गए। उसके बाद हम लोगों को देखने को मिलते हैं गुरु अर्जुन देव जी, जो सिखों के पांचवें गुरु थे। अगर इनके रिलेशन के बारे में बात की जाए तो इन्होंने भाई कल्याणा को भेजा था कि जाइए और थोड़ा सा फंड कलेक्ट करके लाइए ताकि हरमिंदर साहिब की जो नींव है, you can say Harmandir Sahib की जो कंस्ट्रक्शन है उसको कंप्लीट किया जा सके। Then उसके बाद बात करते हैं गुरु हरगोविंद जी, जो आप देखेंगे सिखों के छठे गुरु थे। इन्होंने एक फाउंडेशन रखी है, बिल्ड किया है कीर्तपुर को, और कीर्तपुर के कीर्तपुर के लिए इन्होंने जो लैंड है वो इनको गिफ्ट किया गया था राजा ऑफ बिलासपुर से, यानी कि राजा of Kahlur you can say. Then उसके बाद अगर हम बात करें नाइन्थ गुरु हुए हमारे गुरु तेग बहादुर जी, सिखों के नाइन्थ गुरु थे गुरु तेग बहादुर। इन्होंने भी एक इंपॉर्टेंट विलेज बनाया था मखवाल, और मखवाल के लिए इन्होंने लैंड परचेज किया था हमारे ही हिल एरिया के चीफ से, और मखवाल नामक गांव जो है इन्होंने बसाया। यही वो गांव है जो बाद में जाके आनंदपुर साहिब आपका बनता है। उसके बाद टेंथ गुरु आते हैं गुरु गोविंद सिंह जी। गुरु गोविंद सिंह जी से हमारा जो रिलेशन है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके एग्जाम के लिए, क्योंकि इसी दौरान हम लोगों को एक बैटल देखने को मिलेगा and battle was the battle of Bhangani, बहुत इंपॉर्टेंट है। 1686 में आपको ये बैटल देखने को मिलती है और होती किस किस के बीच में है तो आप देखेंगे गुरु गोविंद सिंह जो है एक तरफ होंगे और दूसरी तरफ बिलासपुर और कहलूर के राजा भीमचंद जो है इनके बीच में ये बैटल होता है। इसे प्रीवियस वाली वीडियो में हमने बैटल ऑफ नदौन भी देखा था, वो मोस्ट प्रोबेबली इसके बाद ही होगी। तो बैटल ऑफ भंगानी के लिए जो रीजन दिया जाता है कि किस कारण हुई थी, तो यस व्हाइट एलिफेंट जो था वो एक मेन रीजन था जो गिफ्ट किया गया था गुरु गोविंद सिंह जी को रतन राय ऑफ आसाम। वहां के एक राजा हुए रतन राय, उन्होंने एक सफेद हाथी गिफ्ट किया था गुरु गोविंद सिंह को। उसकी वजह से आप देखेंगे जब डिमांड किया भीमचंद ने तो उन्होंने मना कर दिया, तो यस my dear इन दोनों के बीच में बैटल हुआ। रिजल्ट क्या निकला बैटल का सबसे इंपॉर्टेंट, तो आप देखेंगे हरिचंद जो है ये राजा हुए हिंडूर के, तो इनकी मृत्यु हुई इस पर्टिकुलर बैटल में, यानी कि बैटल ऑफ भंगानी का रिजल्ट निकलता है दैट हिंडूर के राजा हरिचंद हरिचंद जो है इनकी मृत्यु हो जाती है with the arrow of Guru, यानी कि गुरु जो है अपना धनुष बाण बाण जो है जब चलाते हैं तो यस इनकी मृत्यु यहाँ पे हो जाती है। अगर उसके बाद बात की जाए <clears throat> तो यहाँ पे देखेंगे after that thirteen of April 1699, hashtag कर लीजिएगा, यहाँ पे गुरु गोविंद सिंह जी ने खालसा की स्थापना की आनंदपुर साहिब में। लेकिन बाद में हम देखेंगे that twenty first of December 1704 Guru left the Anandpur, और आनंदपुर को छोड़ने के बाद ये डेक्कन वाले एरिया में जाते हैं और डेक्कन वाले एरिया में इनको एक बैरागी मिलता है, उसका नाम हो जाता है माधोदास, और यही माधोदास बाद में बंदा बहादुर के नाम से भी जाना जाता है। बंदा बहादुर को ये भेजते हैं कि जाइए नॉर्थ में जाइए और जो भी खालसा या you can say सिखों की जो एनिमी है उससे लड़िए। और उसमें आप देखेंगे कि सबसे पहली जो state, the first state to face the wrath of Banda Bahadur was the Kahlur. Hashtag कर लीजिएगा, इस तरह की स्टेटमेंट्स एग्जाम में पूछी जाती हैं। देन उसके बाद देखेंगे the Raja of Mandi and Chamba were the first to surrender to the Banda, यानी कि बंदा बहादुर के सामने जो सबसे पहले सरेंडर किया वो चंबा और मंडी के राजाओं ने किया था। देन उसके बाद हम देखेंगे 1715 में, 1750 में जैसे ही फारूक सियार एम्परर बनते हैं तो बंदा बहादुर को पकड़ने के लिए ये अब्दुस समाद खान को भेजते हैं, यस माय डियर, और उसके बाद इन दोनों के बीच में लड़ाई होगी और बंदा बहादुर की मृत्यु हो जाती है। जैसे ही बंदा बहादुर मरते हैं उसके बाद आप देखते हैं that Sikh group themselves into the 12 misl, 12 misls में ये लोग खुद को ऑर्गेनाइज कर लेते हैं और उन्हीं मिसल्स में से एक हो जाते हैं आपके you can say Kanhaiya मिसल होता है एक, जिसमें आप देखेंगे दैट 1775 में जय सिंह कन्हैया जो है he was defeated the Jassa Singh Ramgarhia. Ramgarhia जो था ये भी एक मिसल हुआ करता था। इन दोनों की आपस में बैटल होगी प्लेन्स के अंदर और उसमें आप देखेंगे दैट जय सिंह कन्हैया जो है ये प्लेन्स में you can say Jassa Singh Ramgarhia से लड़ेंगे, लड़ाई होगी और कांगड़ा और उसके जो कांगड़ा ग्रुप्स ऑफ स्टेट हैं उनको ये कैप्चर कर लेते हैं। रिमेंबर वन थिंग, ये जो जस्सा सिंह रामगढ़िया है we was the first Sikh, ये पहले सिख बनते हैं जो कांगड़ा की तरफ अटैक करेगा। रिमेंबर दिस पॉइंट. उसके बाद देखेंगे 1783 का दौर आता है, जयसिंह कन्हैया की मदद से संसार चंद टू जो हैं और जयसिंह कन्हैया जो है ये कांगड़ा के किले को मुगल्स से छुड़ा लेते हैं, यानी कि मुगल्स का जो पोजीशन था उसको कहीं ना कहीं वो खत्म हो जाता है, उनका रूल, उनका कंट्रोल कांगड़ा के किले पे खत्म हो जाता है और संसार चंद के पास ये कांगड़ा, ये कांगड़ा का किला जो है ये आ जाता है। लेकिन यस 83 में नहीं आता, इससे पहले सबसे पहले ये जयसिंह कन्हैया के पास चला जाता है। देन उसके बाद कुछ एक सालों की you can say negotiation के बाद फाइनली 1787 में the fort was return to the Sansar Chand. ये बात आपने याद रखनी है। देन उसके बाद बात करें आगे तो आगे हम लोगों को देखने को मिलेगा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके लिए। तो नेक्स्ट जो पावर आपको देखने को मिलेगी वो हो जाएंगे Gurkhas एंड हिल स्टेट, यानी कि Gurkhas और हिल स्टेट से क्या कुछ जरूरी है हमारे एग्जाम के लिए, आइए देखते हैं। हम देखेंगे देन 1804 का दौर था और उसी टाइम पे अमर सिंह थापा जो है ये सिरमौर को कैप्चर कर लेता है। इसका भी सपना होता है दैट मैं भी नेपाल से कश्मीर तक अपना किंगडम बनाऊं, उसके लिए एक अपॉर्चुनिटी चाहिए होती है और अपॉर्चुनिटी मिलती है सिरमौर।
सिरमौर में राजा होते हैं करम प्रकाश और उनका भाई होता है रतन, कंवर रतन सिंह। उन दोनों के बीच सत्ता का स्ट्रगल चलता है और उसी में आप देखेंगे दैट करम प्रकाश जो है वो उनको गोरखा को इनवाइट करता है कि आइए और यहाँ पे थोड़ा सा you can say उस डिस्प्यूट को रिजॉल्व कीजिए। डिस्प्यूट रिजॉल्व तो होता है लेकिन करम प्रकाश को एक नॉमिनल सी पोजीशन दी जाती है और अमर सिंह थापा अपनी गवर्नमेंट यहाँ पे इस्टेब्लिश कर लेते हैं। देन उसके बाद हम देखेंगे उसी टाइम पे क्या होता है, मीन टाइम संसार चंद टू, हमने अभी देखा कि संसार चंद टू के पास जो है ये कांगड़ा का किला आ चुका है। अब वो क्या करेगा, एक्सपेंड करेगा अपने एरियाज को और उसी एक्सपेंशन में आप देखेंगे दैट वो अटैक करेगा सबसे पहले you can say Jaswan, Datarpur, Guler, इस तरह के जो वेरियस प्रिंसली स्टेट हैं। उसके बाद वो मंडी जाएगा, मंडी में वो कैप्चर करेगा ईश्वरी सेन को, ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाता है। ईश्वरी सेन को ये पकड़ेगा और नदौन में ये जेल में डाल देगा। 12 सालों तक ये जेल में रहते हैं क्योंकि उसके बाद जब अब अटैक होगा तो Gurkhas इनको रिलीज करेंगे। तो संसार चंद टू जो है मंडी के बाद ये अटैक करता है आपके बिलासपुर में, और बिलासपुर में आप देखेंगे कि बिलासपुर में एक एरिया होता है जिसका नाम होता है तालुका ऑफ बटी। तालुका ऑफ बटी जो कहलूर में एरिया होता है वो आपका एक मेजर डिस्प्यूट होता है between Sansar Chand and Mahanchand of Kahlur. You can say Mahanchand जो थे वो बिलासपुर के राजा हुआ करते थे उस टाइम पे। अगर हम देखें तो ये माना जाता है कि संसार चंद ने बिलासपुर में एक फोर्ट भी बनाया था जिसको fort of you can say Chhattipur fort भी कहते थे। धार झांझियार के ऊपर ये किला बनाया गया था उस टाइम पे। तो उसके बाद आप देखते हैं दैट महानचंद जो है you can say Mahanchand क्या करेगा, महानचंद इनवाइट करेगा गोरखाओं को और गोरखा एक्सेप्ट करेंगे और एक बैटल होगा, the battle of Mahal Moriya. Battle of Mahal Moriya, Mahal Moriya is a place in the Bhoranj in Hamirpur district my dear, याद रखिएगा। ये बैटल होता है 1806 में और बैटल के दौरान आप देखेंगे दैट यस सुजानपुर टिहरा में चले जाते हैं संसार चंद और जैसे ही गोरखा नदौन पहुंचेंगे तो ईश्वरी सेन को वहां से रिलीज किया जाएगा और ये मूव कर जाएंगे पर्टिकुलर कहाँ, ये मूव कर जाएंगे आपके कांगड़ा फोर्ट की तरफ। जैसे ही ये कांगड़ा फोर्ट की तरफ मूव करेंगे यस तो you can say चार से पांच सालों तक जो है कांगड़ा के किले को घेर के रखा जाता है। उसके बाद एक ट्रीटी होती है। अब संसार चंद को चाहिए वो किला, तो ट्रीटी होती है ट्वेंटी जुलाई 1809 को एक ट्रीटी होती है जिसको ट्रीटी ऑफ ज्वालाजी बोलते हैं, जिसमें आप बोलेंगे महाराजा रणजीत सिंह और संसार चंद टू जो है इनकी मुलाकात होगी। इन दोनों में एक ट्रीटी, एक संधि साइन होगी और उस संधि में बोला जाएगा कि संसार चंद मैं तेरी हेल्प तो जरूर करूंगा लेकिन किला मुझे देना पड़ेगा। महाराजा रणजीत सिंह कंडीशन रख देते हैं, चारा कोई था नहीं तो यस मान लिया जाता है। और फाइनली आप देखते हैं ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अगस्त 1809 को the Kangra fort came under the control of Maharaja Ranjit Singh, याद रखिएगा। और इसी दौरान देसा सिंह मजीठिया जो हैं ये पहले नाजिम और you can say the governor बन जाते हैं कांगड़ा फोर्ट के और the administrator of Kangra you can say, है ना। तो पहले Sikh जो किलेदार हुए उनका नाम था देसा सिंह मजीठिया, ठीक है जी, तो याद रखिएगा। उसके बाद अगर हम बात करें नेक्स्ट, तो आगे आपको देखने को मिलेगा दैट पर्टिकुलर, इसके बाद क्या होता है, अब जैसे ही ये बैटल होगा महाराजा रणजीत सिंह के पास कांगड़ा का किला आएगा तो यू कैन से जो अमर सिंह थापा है उनको वहां से भगाया जाएगा। भागने के बाद यू कैन से 1810 ईस्वी तक आते आते Gurkhas जो हैं ये हिंडूर के साथ साथ जुबल एरिया को, पुंडरा एरिया को और यस नगाना फोर्ट जो हुआ करता था बालसन में उसको ये कैप्चर कर लेता है। कैप्चर करने के बाद गोरखा जनरल अमर सिंह थापा जो हैं ये रामपुर और इसके नेबरहुड जो प्रिंसली स्टेट थी वहां पे रहता है 1813 तक। गलती एक होती है, यानी कि कुछ एक छह गांव को ये कैप्चर करता है जिसमें से दो ब्रिटिशर्स क्लेम करेंगे। ब्रिटिशर्स क्लेम करते थे उस गांव को और ये मानते नहीं है, तो फाइनली ब्रिटिशर्स जो है you can say first of November 1814 को वॉर डिक्लेयर कर देते हैं अगेंस्ट द Gurkhas. इसमें आप देखेंगे कि सिरमौर में उस टाइम पे रेंजर सिंह थापा जो होते हैं, he was the incharge of Gorkha troop at Nahan, लेकिन जैसे उनको पता चलेगा वो इस एरिया को छोड़ देंगे और जियातक चले जाएंगे। जियातक में आप देखेंगे नाइनटीन्थ ऑफ दिसंबर 1814 को the British troop launch the attack on the Jiatak fort. Loss काफी होगा लेकिन फिर भी नाइनटीन, ये याद रखिएगा कौन कौन सी इवेंट जो है आपके Gurkhas और you can say Britishers war के टाइम पे, अटैक के टाइम पे हुए थे। अगर बात करें ट्वेल्थ मार्च 1815 की, तो यहाँ पे हम लोगों को एक पॉलिटिकल एजेंट देखने को मिलेगा, विलियम फ्रेशर। विलियम फ्रेशर बोलता है कि आपको एक इरेगुलर ट्रूप भेजना चाहिए, इरेगुलर ट्रूप भेजना चाहिए, भेजा जाता है और वो क्रॉस करते हैं चूड़धार को, देन उसके बाद रीच करते हैं सराहन। सराहन वाले एरिया में they were joined by two chief man जिनका नाम दांगी वजीर और प्रीमू जो है ये होता है, इन दोनों के द्वारा वो वहां पे ज्वाइन किए जाते हैं। देन उसके बाद बात करें रामपुर कोटगढ़ एरिया की, अगर हम बात की जाए तो यस आप देखेंगे दैट रामपुर कोटगढ़ वाला जो एरिया होता है ये किसके अंडर होगा, यहाँ पे देखेंगे आप जो रामपुर कोटगढ़ रीजन है, द रामपुर कोटगढ़ रीजन, ठीक है, यहाँ पे देखेंगे द रामपुर कोटगढ़ रीजन जो है ये आपका किसके अंडर हुआ करता था, वहां पे कीर्ति राणा के अंडर हुआ करता था, बाद में इसको भी कैप्चर कर लिया जाएगा। सिक्सटीन ऑफ मार्च 1815 की बात करें तो डेविड ऑस्टरलोनी जो है अर्की की तरफ निकलेगा, गंभर रिवर या you can say Gambhar bridge को जो है क्रॉस किया जाएगा, गंभर रिवर को क्रॉस किया जाएगा और finally Malaon fort Nalagarh my dear जो भक्ति थापा के अंडर हुआ करता था वहां पे अटैक होता है और भक्ति थापा की इसमें मृत्यु हो जाएगी। ये एक मेजर लॉस था गोरखा अमर सिंह थापा को। और उसके बाद वो सरेंडर करेंगे और सरेंडर करने के बाद ट्वेंटी एट्थ ऑफ नवंबर 1815 को एक ट्रीटी होगी, ट्रीटी ऑफ सैगोली जिसे बोलेंगे, और इसको ड्राफ्ट किया जाएगा, ड्राफ्ट किया जाएगा in the presence of Gorkha general Amar Singh Thapa and Major General David Ochterlony. Remember this point, इस ट्रीटी को साइन किया गया था सेकंड ऑफ दिसंबर 1815 को और रेटिफाई किया गया था इस ट्रीटी को फोर्थ ऑफ मार्च 1860 को।
रेटिफिकेशन के दौरान अगर आप सिग्नेचरीज की बात करें तो यस, नेपाल से राजगुरु गजराज मिश्रा जो थे, ये राजा हुआ करते थे नेपाल के, वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। And he was aided by the Chandrashekhar Upadhyay. और दूसरे सिग्नेचरी अगर ईस्ट इंडिया कंपनी की बात की जाए तो ईस्ट इंडिया कंपनी से जो आपके सिग्नेचरी रहेंगे वो होते हैं कर्नल पेरिस ब्रैडशॉ। नोट करने वाली बात, यस, इस ट्रीटी में जो है आप एक क्लॉज देखेंगे जिसमें बोला जाएगा कि अब परमानेंट रेजिडेंस जो है वो होगा नेपाल का, यानी कि परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव होगा नेपाल के लिए ब्रिटिशर्स का एक। और उसी के चलते हुए एडवर्ड गार्डनर जो हैं, एडवर्ड गार्डनर बनते हैं आपके first representative to the Nepal. दूसरी एक बात आपने याद रखनी है कि इस पर्टिकुलर टाइम पे, दूसरी बात जो आपने याद रखनी है, इस ट्रीटी के दौरान आप देखेंगे कि that most of the area जो है you can say in Nepalese का या नेपाल रूलर्स का, वो सीड कर दिया जाता है, जिसमें से आप देखेंगे that one third one third of Nepalese territory was lost including Sikkim in the east, Kumaon Garhwal in the south and Terai region to the south, you can say. ठीक है जी, तो यहाँ पे आप देखेंगे कुमाऊं गढ़वाल जो है ये आपका वेस्ट में होगा, ठीक है, वेस्ट में, और तेराई रीजन जो है ये साउथ में आपको देखने को मिलेगा। Then one third of the Nepali territory, इसमें बहुत सारे क्लॉज दिए थे। एक क्लॉज ये भी था कि यस अब नेपाल जो है वो you can say foreign recruits नहीं कर सकता अपनी आर्मी के अंदर। इस तरह के बहुत से क्लॉज जो थे इस पर्टिकुलर ट्रीटी में दिए गए थे, लेकिन ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है आपके एग्जामिनेशन के लिए। देन उसके बाद नेक्स्ट करें बात ब्रिटिशर्स की, तो ऑब्वियस सी बात है आप देखेंगे that particular treaty of Sagauli के बाद क्या होता है, ब्रिटिशर्स की पोजेशन हो जाती है, कंट्रोल हो जाता है आ, बहुत से शिमला हिल स्टेट्स में। लेकिन यहाँ पे शिमला हिल स्टेट्स में आप देखेंगे दैट सनद का एक ट्रेंड चलता है और राजाओं को उनकी टेरिटरीज तो वापस दी जाती हैं, लेकिन साथ साथ में आप बोलेंगे वहां पे उन राजाओं को सनद ग्रांट किए जाते हैं। इन सनद में आप देखेंगे तो सबसे पहले बिलासपुर को सिक्स्थ ऑफ मार्च 1815, यानी कि पहली जो प्रिंसली स्टेट बनी, first princely state to got the सनद जो है ये आपकी बनती है बिलासपुर। उसके बाद सेकंड की अगर बात करें तो थर्ड सितंबर 1815 को भागल एंड कुठाहर जो है इनको सनद दिया जाता है। देन उसके बाद फोर्थ ऑफ सितंबर को भागट भाजी धामी महलोग बेजा, ये जो प्रिंसली स्टेट हुआ करती थी, इन प्रिंसली स्टेट को यू कैन से सनद ग्रांट किए जाते हैं। क्योंथल को सिक्स्थ ऑफ सितंबर 1815 को मिलता है और सिरमौर और वालसन को ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर 1815 को यू कैन से मिलता है जी सनद। और उसके बाद बात करते हैं नालागढ़ की, तो नालागढ़ को ट्वेंटी अक्टूबर 1815 को सनद दिया जाता है, वहीं जुबल को एटीन्थ नवंबर में मिलेगा और संघरी जो है ये सिक्सटीन दिसंबर एटीन फिफ्टी, 1815 को जो है इनको सनद ग्रांट किया जाता है। उसके बाद मंगल की बात करें तो यस यहाँ पे ट्वेंटियथ दिसंबर आ जाएगा और कुमार सेन की बात करें तो सेवन्थ ऑफ फेब को और बुशहर को भी सेवन्थ ऑफ फेब को जो है इनको यहाँ पे सनद ग्रांट किया जाएगा। The last princely state my dear Tharoch जो है इसको फर्स्ट जनवरी 1819 को जो है आपका सनद ग्रांट किया जाएगा। यानी कि अगर आप बात करें तो 15 से 19 तक का जो पीरियड होगा, 1815 से 1819 तक का, आप बोल सकते हैं कि ये पीरियड ऑफ सनद हुआ करता था। उस टाइम पे आप देखेंगे yes Bushahr was the only state from which the you can say एक पंद्रह हजार पर एनुअली जो है ट्रिब्यूट लिया जाता था। ये बात भी आप याद रखिएगा, Bushahr was the only state at that particular time. इसमें आप देखेंगे यस my dear, तो इनको इनकी इंडिपेंडेंस तो मिली थी, लेकिन साथ साथ में इनको पंद्रह हजार रुपए ट्रिब्यूट जो है हर साल देना पड़ता था। चलिए उसके बाद बात करें नेक्स्ट हम लोग देखेंगे अगर ब्रिटिशर्स की बात की जाए तो 19 के बाद आप देखेंगे कि एक ट्रेंड चलता है और 1809 के अंदर ही एक ट्रीटी भी साइन होती है। 1809 में आप देखेंगे ट्रीटी ऑफ अमृतसर आपको पता होना चाहिए, ये 1809 में साइन होगी और इस ट्रीटी में बोला जाएगा, इसमें फोर आर्टिकल्स होंगे, इसको कंक्लूड किया जाता है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल 1809। याद रखना है रंजीत सिंह जो महाराजा रंजीत सिंह है उनके बीच में होगी और चार्ल्स थियोफिलस मेटकाल्फ की एक एजेंसी थी एस्क्वायर, इन दोनों के बीच में ये संधि होगी। इस संधि में क्या बोला जाएगा, इस संधि में बोला जाएगा दैट रंजीत सिंह जो है, मान लीजिए ये आपकी सतलुज है, ठीक है जी, सतलुज के जो साउथ वाला रीजन है ये आपका ब्रिटिशर्स के अंडर होता और उसके ऊपर ये जो नॉर्थ वाला जितना भी रीजन है यहाँ पे रंजीत सिंह को कंप्लीट फ्रीडम दिया गया था कि जो भी आपने करना है वो करिए। तो ट्रीटी ऑफ अमृतसर 1809 की ये भी आपने याद रखनी है। देन उसके बाद बात करें आगे treaty of you can say Amritsar के बाद अगर हम बात करें तो यस ये दौर सिलसिला इस तरह से चलता रहता है और उसके बाद जो है यू कैन से 1839 में आप देखेंगे महाराजा रंजीत सिंह की मृत्यु होगी और महाराजा रंजीत सिंह की मृत्यु के बाद जो है एंग्लो Sikh वॉर स्टार्ट हो जाते हैं। उन्हीं एंग्लो Sikh वॉर के दौरान जो फर्स्ट एंग्लो Sikh वॉर होता है उसमें डिफरेंट डिफरेंट बैटल्स होंगी। उन डिफरेंट बैटल्स में दो बहुत इंपॉर्टेंट हैं हम लोगों के लिए, पहली है बैटल ऑफ आलीवाल और दूसरी है battle of Sobraon. Battle of Aliwal की अगर बात की जाए तो 28 जैन 1846 को ये लड़ी जाएगी और इसमें ब्रिटिशर्स को लीड करेंगे हैरी स्मिथ और जबकि सिखों को लीड करेंगे रणजोत सिंह मजीठिया। रिजल्ट ब्रिटिशर्स जीते हैं, ऑब्वियस सी बात है। और इस पर्टिकुलर बैटल को समटाइम आप बोलेंगे ये टर्निंग पॉइंट भी था फर्स्ट एंग्लो Sikh वॉर का। वहीं अगर हम बात करें बैटल ऑफ सबराउं की तो ये टेंथ ऑफ फेब 1846 को लड़ी जाएगी और याद रखिएगा it was the decisive battle of the first Anglo Sikh war. ये डिसीजिव बैटल बनती है फर्स्ट एंग्लो Sikh वॉर के। जैसे ही फर्स्ट Sikh एंग्लो वॉर खत्म होगा एक ट्रीटी साइन होगी, एक और ट्रीटी यू कैन से, और इसको बोलेंगे treaty of Lahore. Treaty of Lahore जैसे ही साइन होगा, यहाँ पे याद रखिएगा ट्रीटी ऑफ लाहौर जो है नाइन्थ ऑफ मार्च 1846 को साइन की जाएगी और ब्रिटिश गवर्नमेंट और Sikh के बीच में। और याद रखना है इसमें क्या होता है दैट 1846 के दौरान जो भी आपका कांगड़ा, कांगड़ा के बाद जो हमारा नूरपुर था, नूरपुर के बाद सुकेत, सुकेत के बाद जो मंडी, मंडी के बाद जो you can say Kullu, ठीक है जी, और कुल्लू के बाद लाहौल स्पीति, ये सारे के सारे जो है डायरेक्ट कंट्रोल में आ जाते हैं। ब्रिटिश जो है डायरेक्ट कंट्रोल करने लगता है इन एरियाज को। यानी कि आप देखेंगे इस ट्रीटी के दौरान, इस ट्रीटी के दौरान जो है ट्रीटी ऑफ लाहौर के दौरान जो है आप बोलेंगे पूरा हिमाचल प्रदेश जो है अब ब्रिटिशर्स के अंडर में होगा। ठीक है जी। उसके बाद अगर बात करें तो 1846 के बाद जो है ये सिलसिला इस तरह से ही चलता रहता है, डेवलपमेंट का सिलसिला जो है ये आपका यूं ही आगे बढ़ता है। और बाद में हम लोगों को एक मेजर इवेंट देखने को मिलेगा और वो मेजर इवेंट हो जाता है 1857 का रिवोल्ट। इस 1857 के रिवोल्ट से हम लोगों को क्या कुछ इंपॉर्टेंट देखने को मिलेगा, आइए देखते हैं। तो सबसे पहली जो न्यूज रिवोल्ट की शिमला पहुंची वो पहुंची थी ट्वेल्थ ऑफ मई 1857 को। आई कहां से थी? तो अंबाला वाले रीजन से हम लोगों को ये न्यूज मिली थी। और उस टाइम देखेंगे तो कमांडर ऑफ चीफ जो थे शिमला के अंदर वो जनरल एंसन हुआ करते थे, जबकि डेप्यूटी कमिश्नर जो थे शिमला के he was the Lord William Hay. इनके नाम आपने याद रखने हैं। देन उसके बाद आप देखेंगे एट दैट पर्टिकुलर टाइम जो गोरखा रेजिमेंट जिसका नाम नसीरी बटालियन भी हुआ करता था, ये भी कहीं ना कहीं हिल कैंटोनमेंट में थी। जब इनको बोला गया कि yes he was order to move to the Ambala, तो इन्होंने इस ऑर्डर को रिफ्यूज कर दिया। वहीं दूसरी तरफ देखेंगे the soldier of Kasauli guard numbering 80 my dear, इन्होंने भी रिवॉल्ट कर लिया और इन दोनों ने एक दूसरे को ज्वाइन कर लिया। याद रखिएगा, हालांकि मैं बताऊं दैट 1857 के रिवोल्ट में जितने भी हिल चीफ थे they were loyal to the Britishers, छोड़ के एक पर्टिकुलर इंसान को छोड़ के हम देखेंगे तो सारे ही जितने भी हिल चीफ थे they were loyal to the Britishers, जिसमें से आप देखेंगे राजा श्री सिंह जो थे चंबा, इन्होंने भी एक ट्रूप भेजा था डलहौजी अंडर द मियां अवतार सिंह, हैशटैग कर लीजिएगा। उसके बाद अगर हम देखें द ओनली राजा जिसने अपनी डिस्कर्टेसी जो है वो शो की थी, the only Raja my dear who showed his hostility and discourtesy toward the Britishers, he was the Raja Shamsher Singh of Bushehr. ये चीज आप लोगों ने याद रखनी है। 1857 के रिवोल्ट को दबाया जाएगा और उसके बाद नोट करने योग्य कुछ बातें आपको एग्जाम के लिए आप देखेंगे। First of November first of November 1857 को प्रोक्लेमेशन जो है ये इशू किया जाता है क्वीन विक्टोरिया के द्वारा, जिसको Magna Carta of Indian civil liberties भी कहा जाता है। इसमें भी फिर अलग अलग सनस जो है वो ग्रांट किए जाएंगे। उसके बाद 1877 में दिल्ली दरबार होगा, ये याद रखिएगा कौन से राजा को इनवाइट किया गया था। तो दिल्ली दरबार 1877 में आप बोलेंगे लॉर्ड लाइटन जो थे वाइसराय हुआ करते थे, उनकी अगुवाई में ये दरबार हुआ। तो हिल रूलर्स जिसमें राजा साम सिंह हुए आपके चंबा के, राजा विजय सेन मंडी के, राजा जीराचंद जो है ये आपके हुए बिलासपुर के, they were invited my dear. ठीक है जी, तो इनके नाम आपने थोड़े से याद रखने हैं। उसके बाद अगर बात करें कोरोनेशन दरबार ऑफ दिल्ली इन दिसंबर 1911, यानी कि उन्नीस सौ ग्यारह का कोरोनेशन दरबार की अगर बात करें, कोरोनेशन दरबार की अगर बात की जाए तो दिल्ली में। और ये वही टाइम है जब दिल्ली की, दिल्ली को कैपिटल बनाया गया, यानी कि कलकत्ता से कैपिटल दिल्ली शिफ्ट किया गया। तो उस टाइम पे अगर आप देखेंगे तो यस हिल चीफ कौन कौन बुलाए गए थे, तो यस राजा अमर प्रकाश थे सिरमौर के, राजा अमर चंद थे आपके बिलासपुर के, राजा विजय सेन थे क्योंथल के, और उसके बाद राजा भीमसेन हुए सुकेत के। देन उसके बाद हम देखेंगे तो राजा भूरी सिंह होते हैं चंबा के, और राणा भगत सिंह जो है ये जुब्बल के, और राजा दीप सिंह जो है भागट के। ये सारे के सारे राजा जो थे they were invited in the 1911 coronation दरबार। ठीक है जी, तो ये कुछ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं आपको याद रखने हैं अपने एग्जाम्स के लिए। इन नेक्स्ट पर्टिकुलर वीडियो हम लोग बात करेंगे प्रजामंडल मूवमेंट्स की और उसके साथ साथ क्रिएशन ऑफ हिमाचल प्रदेश। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much, have a great day, thanks again.